पुरुषोत्तम भगवान की जय। Dharmacharan चैनल में उन्नीसवें अध्याय को गणेश जी को नमस्कार करके शुरू करें। भक्तवत्सल भगवान अपने भक्तों की सभी मनोकामनाएँ पूर्ण करते हैं। उन्नीसवां अध्याय इस प्रकार है। श्री सूत जी बोले, नारद जी को यह कथा सुनाते हुए श्री नारायण ने आगे जो कहा, आप उसे ध्यानपूर्वक सुनिए। जब ब्राह्मण सुदेव ने अपने संशय को मिटाने की भगवान से प्रार्थना की, तब भक्तवत्सल भगवान बोले, हे द्विजराज, तुमने जैसा तप किया वैसा और कोई नहीं कर सकता है। किंतु तुम नहीं जानते हो कि मैं सबसे अधिक प्रसन्न परम प्रिय पुरुषोत्तम मास के व्रत करने से होता हूँ। तुम दोनों ने शोक में डूबे रहने पर भी इसका सेवन किया है। हे तपोनिधि, इस मास के एक दिन का भी जो धर्मपूर्वक सेवन करता है वह सभी पापों से मुक्त हो जाता है। तुम तो महीने भर निराहार रहे हो। निरंतर वर्षा के जल में भीगते रहने के कारण तीनों कालों में स्नान किया और वह भी आकाश के पवित्र जल से। शोक में होने के कारण चेतना नष्ट होने से तुम पुरुषोत्तम मास को जान भी न सके तथा बिना जाने ही उसका नियम पालन करते रहे। पुरुषोत्तम मास की महिमा और पुण्य प्रताप का विवेचन करते हुए भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं अपने श्री मुख से आगे कहा, हे तपोधन, पुरुषोत्तम मास सब लोगों में आता है, किंतु धरती पर इसका पूजन फलदायी होता है। हे वत्स, धन्य हो जो तुमने इस मास में कठोर तप किया। मनुष्य जन्म पाकर भी पुरुषोत्तम मास का सेवन नहीं करते हैं, वह आजीवन दरिद्र रहते हैं। इसलिए मेरे प्रिय, इस मास का सेवन अवश्य करना चाहिए। ब्राह्मण सुदेव पुरुषोत्तम मास की सेवा से मृत पुत्र शुकदेव को जीवित देखकर स्त्री सहित बड़ी प्रसन्नता हुई। वह कहने लगा, बिना जाने मुझसे इसका सेवन हुआ है, फिर भी मेरा धर्म सफल हुआ, इसी से मेरा पुत्र जीवित हो गया। इस तरह दूसरा कोई मास नहीं है, न पहले देखा था न सुना था। इस प्रकार आश्चर्य करके आगे भी वे पति पत्नी दोनों ही पुरुषोत्तम मास में स्नान, दान, दान, पूजा, व्रत करने लगे। पुत्र प्राप्त का ब्राह्मण स्त्री सहित आनंद से रहने लगा। पुत्र भी माता पिता को सत्कार द्वारा प्रसन्न करने लगा। सब दुखों के नाशक पुरुषोत्तम मास के नियमानुसार अपनी स्त्री के साथ जप, हवन आदि करते हुए वह ब्राह्मण स्त्री सहित अनेकों सुखों को भोगकर एक हजार वर्ष बाद परमलोक को गया। कथा का समापन करते हुए महर्षि वाल्मीकि ने कहा, हे राजन, ब्रह्मलोक में हजारों वर्षों तक पत्नी सहित सभी सुख भोगकर तुम इस जन्म में राजा दृढ़ धनवा हुए हो। पुरुषोत्तम मास की सेवा करने से यह सब वैभव रिद्धियाँ प्राप्त हुई हैं। हे राजन, तुम्हारी रानी वही पतिव्रता गौतमी है। हे भूपाल, पूर्व जन्म में तुम्हारे पुत्र जिन्हें श्री हरि ने जीवित किया, वे शुकदेव नाम से प्रसिद्ध हुए और बारह हजार वर्ष पृथ्वी पर सुख भोगकर वैकुंठ को गए। उन्होंने वन में तालाब के किनारे बड़ के पेड़ पर बैठकर तुमको पूर्व जन्म के पिता के नाते उपदेश दिया था। तुम उनके पूर्व जन्म में पिता थे, अतः वे मानते थे कि तुम उनके हित चिंतक प्रत्यक्ष देवता हो। ऐसा विचार करके ही तोते के रूप में उन्होंने तुम्हें उपदेश दिया था।
हे महाराज, अब मैं पापनाशिनी सरयू पर जाऊंगा। श्री नारायण बोले, इस तरह परम यशस्वी महाराज दृढ़ धनवा के पूर्व जन्म का हाल कहकर जब महर्षि वाल्मीकि चलने लगे, तब राजा ने उनसे आगे की कथा सुनने का निवेदन किया। पुरुषोत्तम मास महत्व को सुनने सुनाने से रोग, शोक, द्वेष और पापों से मुक्ति मिलती है तथा पुरुषोत्तम भगवान के गोलोक में अनंत काल तक वास रहता है और वह सदैव के लिए आवागमन के चक्र से मुक्त हो जाते हैं। आगे की कथा बीसवें अध्याय में सुनेंगे। संपूर्ण सृष्टि का पालन करने वाले भगवान विष्णु की जय।